ये है विविध भारती।
ROSHAN KARE DUNIYA।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ SHAINA NC. स्वागत है आप सभी का विविध भारती के कार्यक्रम ROSHAN KARE DUNIYA में। हर हफ्ते हम आपसे मिलाते हैं एक नई शख्सियत से, ऐसे लोग जो अपने प्रोफेशन के साथ साथ समाज के लिए कुछ अच्छा काम कर रहे हैं और लोगों की जिंदगी में रोशन फैलाते हैं। आज हमारे साथ उपस्थित हैं ZONTA INTERNATIONAL के दो भागीदार, एक है DAISEE BOGA और एक है ERRICK ELAVIA। सबसे पहले स्वागत है आपका डेजी जी और एरिक जी।
धन्यवाद हमें यहाँ बुलाने के लिए। Thank you.
धन्यवाद आपने हमें बुलाया। Thank you.
Eric जी, सबसे पहले बताइए कि ZONTA INTERNATIONAL करता क्या है और किस ढंग का संस्था है?
ZONTA INTERNATIONAL 102 साल पुराना एक सर्विस ऑर्गेनाइजेशन है जो स्त्री और लड़कियों के लिए, उनके उद्धार के लिए, वुमेन एम्पावरमेंट के लिए बनाया गया है।
लेकिन अंतर्राष्ट्रीय आधार पे महिलाओं को समानता देना की अधिकार एक चीज होती है और भारत में इस परिप्रेक्ष्य में काम करना बहुत ही कठिन होता है। आपको प्रेरणा कहाँ से मिलती है?
प्रेरणा ये मिलती है कि हमें कुछ सोसाइटी को वापस देना है, because we are privilege, और हमें चाहते हैं कि जो सोसाइटी हमारे लिए कर चुके हैं हम उनको रिटर्न में कुछ दे। और जो स्थिति है आज दुनिया में और हमारे कंट्री में, तो वुमेन और गर्ल एम्पावरमेंट की बहुत ज़रूरत है।
डेजी जी, बताइए कि विमेन्स एम्पावरमेंट को लेके आप क्या कर चुके हैं समाज के लिए और ZONTA INTERNATIONAL क्या सुधार चाहती है?
ZONTA INTERNATIONAL education, climate change, ये सब चीज़ों में ज़्यादा ध्यान देती है। एजुकेशन वेयर हम अवार्ड्स देते हैं बच्ची लोग को जो हायर एजुकेशन में जाना चाहते हैं, वो चार अवार्ड्स होते हैं उसमें। टेक्नोलॉजी का अवार्ड होता है, फिर जे एम क्लाउजमैन अवार्ड होता है, अमीलिया याहार्ट अवार्ड होता है। ऐसे चार अवार्ड्स हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। वैसे हर एक क्लब अपने अपने अवार्ड ज़रूर देते हैं प्रोत्साहन देने के लिए बच्चियों को, पर इस तरह से हम ना ही सिर्फ एजुकेशन पर एम्पावरमेंट जैसे स्किल सिखाना उनको, या फिर उनको कई नई तरीके से उनको कॉन्फिडेंस देना, जैसे एडवोकेसी करते हैं हम, जहाँ हम उनको उनके लीगल राइट्स बताते हैं, ये सब हमारा करना होता है अंतर्राष्ट्रीय पे भी और क्लब के स्तर।
एरिक जी, बहुत सारे अवार्ड्स और स्कॉलरशिप्स आप देते हैं, और कैसे आप असेस कर सकते हैं कि ये स्कॉलरशिप देने के बाद सही मायने में वो लड़की या लड़का वापस समाज के लिए कुछ करें?
मेन जोंटा में तीन इंपॉर्टेंट अवार्ड्स है, Y W P A young women in public affairs, Amelia Earhart और जी एम क्लॉजमैन। ये जो स्कॉलरशिप्स होती है, ये हम इनकी एड्स जो बाहर निकलते हैं वेबसाइट के थ्रू कैंडिडेट्स अप्लाई करते हैं। ये जो अवार्ड्स है दो स्तर पे होते हैं, डिस्ट्रिक्ट लेवल और इंटरनेशनल लेवल। डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हम तीन से चार जजेस को अपॉइंट करते हैं जो नॉन जोंशियंस रहते हैं और वो लोग हमें रेकमेंड करते हैं अवार्डीज के नाम। जो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड रहते हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हम उनको 200 या 300 डॉलर का इनाम देते हैं और यही नाम हम इंटरनेशनल पे भेजते हैं। तो ऑल ओवर द वर्ल्ड जितने लोगों ने, कैंडिडेट्स ने अपने नाम भेजे हैं, क्लब्स ने कैंडिडेट्स के नाम भेजे, 20, 25 या 15 लोग सिलेक्ट होते हैं और उनको 5000 यूएसडी का स्कॉलरशिप मिलता है। बाद में उनका वीडियो कॉन्फ्रेंस होता है या हम कॉन्फ्रेंस जब करते हैं इंटरनेशनल लेवल पे अब्रॉड, तो वो लोग आते हैं, अपने एक्सपीरियंस शेयर करते हैं और बाद में हम उनको जोंटा मेंबर्स भी बनाते हैं अपने अपने कंट्रीज में।
बाल विवाह को रोकने के लिए आपने एक अलग प्रोग्राम, एक अलग मुहिम चालू किया। पहला साल में क्या आपको लगता है कि बाल विवाह आप रोक पाए? और दूसरा, क्या आपको ऐसा लगता है कि जब कहीं पता चलता है कि बाल विवाह हुआ है, वहाँ आप कैसे कार्रवाई करते हैं?
बाल विवाह से no to child marriage Zonta का एक बड़ा मुद्दा है, एक इम्पॉर्टेंट मिशन है और इम्पॉर्टेंट प्रोजेक्ट है। खास करके मुंबई में तो नहीं, बट देश के कॉर्नर में जैसे राजस्थान है, बिहार है, वहाँ पे आज भी बाल विवाह बहुत होते हैं। हमारे काउंसलर्स होते हैं और इस काउंसलर्स को हम ट्रेन करते हैं। और जैसे कि मैं एक उदाहरण देना चाहता हूँ, दो तीन साल पहले हमने राजस्थान में एक जगह पर पाँच हजार बच्चों को एक स्वेरिंग इन सेरेमनी बनाई थी, जब उन्होंने प्रॉमिस किया था कि हम बाल विवाह नहीं अलाउ करेंगे और बाल विवाह हम रोकेंगे। एक लेडी है वहां पे, कृति भारती, जो 41 बाल विवाह उन्होंने रोका है, उनकी जान की जोखिम के बावजूद भी धमकी मिली है, ये मिला है, बिकॉज उनके सोर्सेज भी है। और जैसे ही कोई पता चले किसी घर में एक छोटी बच्ची की शादी हो रही है जो नाबालिग है या नाबालिग लड़का है या नाबालिग लड़की है, तुरंत उसको मैसेज मिल जाता है और वो पुलिस के साथ तुरंत वहां पहुंचकर वो शादी को रुका देती है, नलीफाई करती है।
डेजी जी, जोंटा का एक बहुत बड़ा मुहिम है is no violence against women. इसके बारे में बताएं कि आप कैसे देखते हैं कि महिलाओं के प्रति अत्याचार ना हो।
ज़्यादातर ये हम एडवोकेसी के थ्रू से ही करते हैं, लीगल राइट्स के थ्रू से करते हैं। हम ऐसी भी मुहिम चला रहे हैं जहाँ प्रो बोनो काम लॉयर्स करते हैं, जिससे बेफिक्र होके औरत फ़ोन करके उनके पास से एडवाइस लेके अपने लीगल राइट्स क्या है, वायलेंस अगर किया है तो उसको क्या सज़ा मिलनी चाहिए, और ये सब हम ज़्यादातर करते हैं थ्रू लीगल सोर्सेज।
लेकिन महिलाओं के प्रति जब हिंसा होती है तो रोकना बहुत आसान नहीं होता है। सबसे पहले समाज में मानसिकता में बदलाव लाने की आवश्यकता है। उस परिप्रेक्ष्य में क्या आपकी संस्था कोई काम कर रही है?
जोंटा में एक इंपॉर्टेंट चीज़ हमें आपको बताना है कि 16 डेज ऑफ एक्टिविज्म होता है from twenty fifth November to the tenth of December. उस 16 डेज ऑफ एक्टिविज्म में say no to violence against women का ही मुद्दा इंपॉर्टेंट है। तो प्रोजेक्ट्स होते हैं, अवेयरनेस होती है, हम स्कूल में जाके स्टूडेंट कम्युनिटी को अवेयर करते हैं, लड़कियों को अलग से टॉक देते हैं, महिलाओं को टॉक देते हैं और लीगल ल्यूमिनरीज को हम इनवाइट करते हैं ताकि लेडीज़ को, वुमेन को जो अपना हक है, लीगल हक है, उनके बारे में जानकारी मिले। और हमारी ओवरऑल सेल है, हमारे मेंबर्स जो कोई एडवोकेट्स है, जो लॉयर्स है, उनके साथ वो संपर्क कर सकते हैं और जो भी उनके पर्सनल इश्यूज है वो डेफिनेटली ये लोग सुधार कर सकते हैं।
एरिक जी, जो लोग इस कार्यक्रम को सुन रहे हैं और ROSHAN KARE DUNIYA का दो लक्ष्य है, एक कि लोग जब कहते हैं समाज में हमें कुछ काम करना है और हमें पता नहीं कौन से संस्था के साथ जुटें, तो सबसे पहले वो कैसे आपके साथ संपर्क कर सकते हैं। और दूसरा, जब लोग कहते हैं कि हमारे पास समय नहीं है लेकिन हम तो भी कुछ करना चाहते हैं, तो वो लोग जो प्रोफेशनल्स हैं जिनके पास कम समय है, आप उनको कैसे प्रेरित करेंगे?
जोंटा में हम लोगों को इनवाइट करते हैं मेंबर्स बनने के लिए थ्रू क्लासिफिकेशन। जितने अलग-अलग वर्ग के लोग, महिलाएँ या जेंट्स ज्वाइन करना चाहते हैं, दे आर मोस्ट वेलकम. हमारा कोई ऐसा परफेक्ट एड्रेस तो नहीं है, पर हम मुंबई में बेस्ड है। हमारे दो क्लब्स मुंबई में हैं और इंडिया में और एक क्लब जो हमने नई खोली भोपाल में। तो आप मुझे इस मोबाइल नंबर पे संपर्क कर सकते हैं, governor ERICK ELAVIA nine eight two one three one eight four three nine, या आप मुझे मेल कर सकते हैं E double R I C K seven three at Gmail dot com. आपका जो बायोडेटा है वो हम अपने कमेटी के सामने रखेंगे और अगर आप क्वालिफाई होते हैं तो हम आपको संपर्क करके हम आपसे बात करेंगे। और जितना हो सके जो सोसाइटी ने आपको दिया है, जो आपको सोसाइटी से भला हुआ है, फायदा हुआ है, it is time we give back to and pay back to the society in the same way.
Daisy ji, एक कहावत है कि जीत और हार सोच पर निर्भर होता है, मान लो तो हार और ठान लो तो जीत होती है। क्या आप मानते हैं कि जोंटा इंटरनेशनल अभी तक भारत में जीत ला पाई है या फिर बहुत कुछ करना जरूरी?
बहुत कुछ करना बाकी है। मेरा ये मिशन है इंडिया के हर एक स्टेट में एक जोंटा क्लब हो।
इसके लिए मैं प्लीड करती हूँ सभी स्टेट के वासियों को कि अगर आप अपना थोड़ा सा टाइम, थोड़ा सा फंड्स दे सकते हैं तो प्लीज़ हमें कांटेक्ट कीजिए, जो नंबर दिया गया है उस पे, या फिर हमारे साइट भी है, हम फेसबुक भी है, फेसबुक के साइट पे भी आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। सो प्लीज़ बनाइए क्लब्स और जितना आप दूसरों के लिए दे सकते उतना दीजिए प्लीज़।
एरिक जी, आज की मुश्किल कल के बेहतरी का संदेश देती है। उम्मीद अगर साथ हो तो बेहतरीन भविष्य का संदेश देती है। क्या आप मानते हैं कि जोंटा इंटरनेशनल आज भविष्य का संदेश दे पाई है?
ज़रूर, हम मानते हैं कि विजिबिलिटी जोंटा के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। www.zonta.org पे आप जाइए, उसे आपको पूरा डिटेल में इंफॉर्मेशन मिलेगा और जो मैंने मेरा नंबर दिया हुआ है, ईमेल दिया हुआ है, उसे भी आप हमें संपर्क कर सकते हैं। पूरे भारत देश में जितने क्लब्स होंगे उतना ही अच्छा पड़ेगा, कम्युनिकेशन स्तर पे भी बहुत ही इजी पड़ेगा।
डेजी जी, सफलता से हम प्रभावित होते हैं और सफलता है कि मेहनत करने वालों पे फिदा हो जाती है। जो लोग मेहनत करते हैं, क्या वो सक्षम रहते हैं या फिर सिर्फ कहने के लिए जोंटा इंटरनेशनल से जुड़ रहे हैं?
अभी तक जो भी जुड़े हैं वो मेहनत करने वाले ही हैं। हमारे जो क्लब है यहाँ तो ऑलमोस्ट 63 इयर्स ओल्ड की क्लब है, यानी बहुत सारे लोग जो जुड़े हैं वो मेहनत करने वाले ही हैं और वो दिल से मेहनत करते हैं और दिल से अपना काम करते हैं।
कहते हैं कि हयात लेके चलो, कायनात लेके चलो, चलो तो सारे जमाने को लेके साथ चलो।
मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप लोग जोंटा इंटरनेशनल से जुड़ जाइए, because मैं कहता हूँ कि जो प्रॉब्लम्स स्त्री और लड़कियों को जो फेस हो रहा है, that we can together as one Zonta family we are able to take care and handle, because we want the world, we want our country to be free of violence and no woman should live in fear in this society.
Daisy ji, हम कहते हैं कि हम रोशन फैलाना चाहते हैं और एक कहावत है कि गम की घटाओं से खुशी का चांद निकलेगा, अंधेरी रात के पर्दों में दिन की रोशनी भी निकल आएगी। क्या आप मानते हैं कि आप जैसे संस्था समाज के लिए सही मायने में रोशन फैलाते हैं?
बिल्कुल, हम चाहते तो यही है, हम फैलाना चाहते हैं, हम ये भी चाहते हैं कि एक औरत दूसरे औरत का साथ दे और इसी तरह हमारे साथ जुड़कर, चाहे वो यंग प्रोफेशनल हो, इवन हम लोग बच्चे लोग को भी यही हम समझाते हैं, बचपन से अगर उनको पता चले औरत की इज्जत करनी चाहिए तो ये फैलाने में हमें बहुत ही आसान हो जाएगा।
दोस्तों, तो ये थे डेजी बोगा और एरिक एलाविया, जोंटा इंटरनेशनल के सदस्य।
अगले हफ्ते फिर मिलेंगे एक नए व्यक्ति से, एक नए एनजीओ से और जानेंगे कि वो रोशन कैसे फैलाते हैं। तब तक सुनते रहिए विविध भारती के इस खास कार्यक्रम ROSHAN KARE DUNIYA। मुझे आज्ञा दीजिए, मैं हूँ SHAINA NC। नमस्कार।
ROSHAN KARE DUNIYA।